अशोक महतो आज तक कोई चुनाव जीते हैं? अशोक महतो आपराधिक छवि के आदमी रहे हैं ना जी, नवादा के नेता रहे हैं ना वो, हमको पता है ना।
तो अनंत सिंह क्या है, वो अपराधी नहीं है?
ये अरे वो तो तो बरी हो गए, अगर अगर मिला था तो बरी कैसे हो गए?
सेवन उनके यहाँ से मिला था, पुलिस वालों को उन्होंने मारा था। हम्म वो तो कह रहे हैं कि फंसाया गया, अनंत सिंह खुद भी कह रहे हैं, तो मानते हैं कि लिपि सिंह ने फंसाया है।
और वो तो देखिए आपको फंसाया, एकदम फंसाया गया उन कि अनंत सिंह के सामने जो आप अशोक महतो की बात कर रहे हैं, एक साइफर निगेटिव जीरो जीरो है, जीरो, वो कहीं से भी टिक नहीं पाएंगे।
अरे अशोक महतो कह रहे हवा में उड़ जाएंगे अनंत सिंह।
अनंत सिंह अनंत सिंह है और अशोक महतो की कोई तुलना है जी?
अरे पिछड़ा शोषित वंचित के वो नेता हैं, कह रहे हैं कुछ हैं,
कहाँ की मनो कब शोषित वंचित वंचित का नेता हो गए,
वो तो कह रहे हैं कि लड़ाई लड़े ना नवादा में लड़ाई,
कब हो गए? सब दिन तो वो मार काट और आपराधिक छवि और किडनैपिंग का काम किए हैं, कब हो गए वो जी शोषित वंचितों का नेता जी?
सी एम हाउस में घुसता है अपराधी, तेजस्वी कह रहे हैं।
अशोक महतो को, अशोक महतो जी का नाम राजू सिंह राजू सिंह को मरवाने वाले में आ गया। हाँ,
अशोक चौधरियों का नाम आया था, अपराधी नहीं है अनंत सिंह।
अपराधी क्या है बताइए ना। अपराधी
सरकार बनाइएगा पच्चीस में, तो तेजस्वी कह रहे हैं सरकार बनाएंगे,
तेजस्वी जी विपक्ष में बैठने लायक नहीं रहेंगे, लिख लीजिए आप।
मुख्यमंत्री बनेंगे आप कह रहे हैं।
अरे विपक्ष में बैठने लायक नहीं रहेंगे, लिख लीजिए, मैं आपको एक सौ दस परसेंट इंश्योर कर रहा हूं। और हम लोग सरकार बहुत मजबूती के साथ बनाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं।
किसके नेतृत्व में?
एन डी ए के नेतृत्व में हम लोग सरकार बनाएंगे।
नीतीश को नेता नहीं मानिएगा। चार विधानसभा में उपचुनाव होना है और ऐसे में चर्चाएं तेज हो गई है कि क्या होगा, किस सीट पर कौन चुनाव लड़ेंगे। लेकिन इमामगंज को लेकर के चर्चाएं खूब हो रही है कि इमामगंज से जीतन राम मांझी जो वर्तमान में केंद्रीय मंत्री हैं वो वहां से सीट छोड़ दिए हैं और लोकसभा चले गए हैं, तो उस सीट पर उनके परिवार के लोग लड़ेंगे। लेकिन हमारे साथ बातचीत करने के लिए हम पार्टी के प्रवक्ता हैं राकेश रंजन जी, इनसे सवाल करते हैं, सीधे जुड़ते हैं कि क्या कहेंगे राकेश रंजन जी, सिर्फ जीतन राम मांझी के परिवार के लोग ही लड़ेंगे या कार्यकर्ता को भी मौका मिलेगा?
देखिए ये ये मेरे क्षेत्राधिकार से बाहर की बात है कि कौन कहाँ से क्या लड़ेगा, ये हमारे शीर्ष नेता डिसाइड करेंगे। बहस इस बात का नहीं कि कौन कहाँ से क्या लड़ेगा, बहस इस बात का है कि जो भी हमारे पार्टी के लोग लड़ेंगे या एन डी ए के हमारे जो भी लोग लड़ेंगे, हम लोग मजबूती से उस सीट को जीतने का काम करेंगे और हमारे एक एक कार्यकर्ता उस सीट को निकालने के लिए खून पसीना एक कर देगा। हम लोग राजद के जैसा और महागठबंधन के जैसा लोग नहीं है कि कांग्रेस वाले कहेंगे कि हम लड़ेंगे, आर जे डी वाले कहेंगे कि हम लड़ेंगे। सिर्फ फुटव्वल की बात हम लोग नहीं करेंगे। हम लोग एन डी ए में एक प्रोटोकॉल है, एक डिसिप्लिन है, एक डेकोरम है, उस चीज़ को मेंटेन करते हुए हम लोग सारी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से देखते हैं और आगे बढ़ते हैं। जहाँ तक आप की एक बात और मैं बोलना चाहूँगा, आप देख रहे हैं ना कि महागठबंधन में क्या हो रहा है। श्याम रजक जी कहाँ चले गए, कहाँ थे और कहाँ चले गए?
तो एक से एक लोग नेता अभी से भागना शुरू कर दिया, क्योंकि वहाँ जो है कोई सिस्टम है ही नहीं, वहाँ किसी प्रकार का कोई सिस्टम नहीं है और मान सम्मान भी नहीं मिलता है।
हम्म हम्म
देखिएगा ना, अरे कितने नेता वहाँ देखिएगा चुनाव आते आते जो है छोड़ छोड़ के भागना शुरू कर देंगे फील्ड को।
हम्म
तो मैं आपको सिरे से एक ही बात को खारिज करना चाहूँगा कि या तो हमारे पार्टी के लोग जो भी लड़ेंगे या एन डी ए के लोग जो भी लड़ेंगे, मजबूती से लड़ेंगे और उस सीट को जीतने का काम करेंगे।
लेकिन आपके पार्टी पे भी तो आरोप लगता है कि आप लोग भी तो परिवार वाले को ही जगह देते हैं। ज, जैसे jitanrammanjhi ने अपने पुत्र को, संतोष सुमन को दिया है कैबिनेट में जगह, तो पार्टी के कार्यकर्ता को क्यों नहीं मौका मिलेगा, क्योंकि सिर्फ उनके परिवार को मौका मिलेगा?
कहाँ आप देख रहे हैं कि हमारे पार्टी में जो है सिर्फ परिवारवाद की राजनीति है? कहाँ आप देख रहे हैं? हमारे माननीय जो भी प्रदेश अध्यक्ष हैं वो उनके उनके परिवार से आते हैं, अरे परिवार से आते हैं जी।
हम्म
दूसरी बात है जो सिकंदरा के विधायक हमारे प्रफुल्ल मांझी परिवार से आते हैं। तो इस तरह का कोई बात नहीं, परिवारवाद जो करते हैं उनसे सवाल कीजिए।
हम्म
परिवारवाद जो कर रहे हैं, पूरा बहन से लेकर के बहनों से लेकर के सब जो है पूरा जितना भी परिवार, माता पिता बेटा पुतोह सब इसी में जो मोह भंग है, आप उनसे बात कीजिए।
हम्म
हमारे हमारी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जहां कार्यकर्ता से लेकर के सब लोगों को मौका मिलता है और बहुत अच्छे तरीके से हम लोग उस चीज़ को निर्वहन, जो जो राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो भी बात आती है हम लोग को, हम लोग उसको बहुत अच्छे तरीके से निर्वहन और पालन करते हैं।
हम्म
इतने जानिए, हम लोग उस तरीके से बात।
लेकिन तेजस्वी यादव पच्चीस की भी तैयारी कर रहे हैं, पूरा आभार यात्रा पे निकले हुए हैं।
कहाँ आभार या, वो आभार यात्रा नहीं है, वो आभार यात्रा पर नहीं निकले।
हम्म
आभार यात्रा जैसे आपको मालूम होगा, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि तेजस्वी जी ऐसे नेता रहे हैं जो मंत्री और विधायक से नहीं मिलते थे।
हम्म हम्म
आज मैं आपके चैनल के माध्यम से उनसे गुजारिश करना चाहता हूं, और अगर हिम्मत है तो वो जवाब दें कि क्या ऐसी उनकी मजबूरी आ गई जो फील्ड और मैदान में उतर गए।
मुख्यमंत्री बनेंगे ना, नहीं उतरेंगे तो।
मैं आपको बता दूं, दो हज़ार पच्चीस में ना विपक्ष के नेता भी नहीं रहेंगे, उनकी ऐसी स्थिति हो जाएगी, उनका जमीन खिसक जाएगा।
हाँ। हम्म
कहाँ है वो, क्या काम किए हैं? अरे कभी सर्वे रिपोर्ट,
अरे नौकरी दिए हैं पांच लाख जब थे सरकार में तब वो।
आप सब आप संविधान को भूल रहे हैं कमलेश जी।
हम्म
नौकरी देने का उनको अधिकार है कि नौकरी देने का मुख्यमंत्री जी को अधिकार है। और आज ही तो अशोक चौधरी जी वीडियो जारी किए हैं जिसमें वो अपने खुद अपने खुद जो है माननीय तेजस्वी जी श्रेय दे रहे हैं हमारे मुख्यमंत्री जी को कि नहीं वही नौकरी दिए हैं।
हम्म
तो बोलने के लिए तो कुछ भी आदमी बोल देगा, विपक्ष में है उनके बोलने के लिए पाबंदी नहीं, बोल ही सकते हैं, लेकिन अगर वो सही बात बोलेंगे तो उसकी चीज़ें, उसकी मायने बदल जाएगी।
हम्म लेकिन वो तो कह रहे हैं कि सी एम तो गिड़गिड़ा करके गए थे उनके पास, उनकी माता जी को पैर पकड़ रहे थे, लालू जी के पैर पकड़ रहे थे।
अब देखिए, अब एक बात और बोलना चाहेंगे कि कितनी राजनीति का स्तर गिरा चुके हैं वो, अच्छी राजनीति करते हैं। कोई आदमी अगर आपका सम्मान कर रहा है तो आप उसको गिड़गिड़ाना बोलिएगा। गिड़गिड़ाना का पर्यायवाची सम्मान होता है जी।
वो बात नहीं है। वो तो हम हमने वीडियो देखा, वाकई बहुत अच्छे तरह से मैंने वीडियो को देखा। उस वीडियो में एक ही चीज़ को बोल रहे हैं, ऐसे वो सम्मान कर रहे हैं और भाभी लगबे करते हैं, राबड़ी देवी जी को भाभी कहते हैं। तो अगर देवर भाभी का सम्मान कर रहा है, इसका मतलब गिड़गिड़ाना हुआ। तो मैं इसको ओछी राजनीति ओछी राजनीति की बात कर रहा हूँ। ओछी राजनीति करते हैं वो इस तरह का, इस तरीके से राजनीति में एक वीडियो गेम गेमर को आप रखे हुए हैं, वीडियो गेम बनाने वाले को, तो इस तरीके से नहीं करनी, कहीं से भी जायज़ नहीं है।
पच्चीस को लेकर के भी चर्चाएं हो रही है, मोकामा से अनंत सिंह लड़ेंगे, जदयू की तरफ से ये चर्चा है, लेकिन राजद की तरफ से अशोक महतो भी तैयार हैं, वो भी लड़ेंगे। तो लगता है कि अशोक महतो के सामने टिक पाएंगे अनंत सिंह?
आपको मैं एक बात और बता दूं, अशोक महतो आज तक कोई चुनाव जीते हैं? अशोक महतो आपराधिक छवि के आदमी रहे हैं ना जी, नवादा के नेता रहे हैं ना वो, हमको पता है ना।
तो अनंत सिंह क्या है, वो अपराधी नहीं है?
देखिए अनंत सिंह को आप क्या जानते हैं? अनंत सिंह को लोग, आप उनके गांव में चले जाइए, उनके उनके क्षेत्र में चले जाइए, अरे वो तो तो बरी हो गए।
फोर्टी सेवन उनके यहाँ से मिला था, पुलिस वालों को उन्होंने मारा था।
अगर अगर मिला था तो बरी कैसे हो गए?
हम्म वो तो कह रहे हैं कि फंसाया गया, अनंत सिंह खुद भी कह रहे हैं, तो मानते हैं कि लिपि सिंह ने फंसाया है।
और वो तो देखिए आपको फंसाया, एकदम फंसाया गया उन कि फंसाया। आप तो आप तो वो कोर्ट भी करने के लिए तैयार हैं और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
हाँ।
तो कहने का मतलब हुआ कि अनंत सिंह के सामने जो आप अशोक महतो की बात कर रहे हैं, एक साइफर निगेटिव जीरो जीरो है, जीरो, वो कहीं से टिक नहीं पाएंगे, कहीं से भी टिक नहीं पाएंगे।
हम्म अरे अशोक महतो कह रहे हवा में उड़ जाएंगे अनंत सिंह।
आप तो वक्त बताएगा, लेकिन मैं इतने एक बात आपका खारिज करना चाहूँगा कि कहीं से भी हो, किसी तरीके से भी अनंत सिंह अनंत सिंह है और अशोक महतो की कोई तुलना है जी?
हम्म अरे पिछड़ा शोषित वंचित के वो नेता हैं, कह रहे हैं कुछ हैं,
कहाँ की मनो कब शोषित वंचित वंचित का नेता हो गए,
वो तो कह रहे हैं कि लड़ाई लड़े ना नवादा में लड़ाई।
कब हो गए? सब दिन तो वो मार काट और आपराधिक छवि और किडनैपिंग का काम किए हैं, कब हो गए वो जी शोषित वंचितों का नेता जी? और आप जा करके पूछिए अनंत सिंह के बारे में, सब कोई बोलेगा छोटे सरकार। क्यों छोटे सरकार उनको बोलता है?
हम्म
कारण कि वो ऐसा काम करते हैं। आप देखें ना कि लोग निर्दलीय भी सीट निकाल रहे हैं, निर्दलीय भी जीते हैं, तो क्यों जीते हैं निर्दलीय?
हम्म हम्म
आखिर कुछ ना कुछ क्षेत्र के लिए काम किए हैं, लोगों के दिल में बसे हैं, लोगों के दिल में राज करते हैं, तब ना वो एक आज जीते हुए हैं।
आप लोग भी महाअपराधी को स्वीकार लिए हैं।
अपराधी की बात नहीं है, महाअपराधी तो वहाँ ना पूछिए आर जे डी में, नवादा में राजबल्लभ प्रसाद यादव अभी कहाँ हैं आपको मालूम है ना जी कमलेश जी कि अभी जेल में हैं।
हम्म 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 हम्म
तो आपराधिक तो वहाँ लोग, अपराधी तो वहाँ पलते हैं। अशोक महतो को जल्दी जल्दी में शादी करवा करके वहाँ चुनाव लड़वा दिए, तो अपराधी तो वो पालते हैं और अपराधी आप यहाँ बोल रहे हैं, यहाँ कोई अपराधी है?
सी एम हाउस में घुसता है अपराधी, तेजस्वी कह रहे हैं।
उनको देखिए, हम एक ही बात बार बार बोल रहे हैं कि विपक्ष में है, कुछ भी बोलने के लिए वो स्वतंत्र हैं और कुछ भी बोल रहे हैं, लेकिन हम लोग उस बात को बेबुनियाद मानते हैं और कहीं से भी उस बात को एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
हम्म
उस बात को
अपराधी नहीं है अनंत सिंह।
अपराधी क्या है बताइए ना, अपराधी उनसे ज़्यादा बड़ा तो अपराधी आपका उन जो पाल रहे हैं अशोक महतो को, उनसे पूछिए कि अशोक महतो का रिकॉर्ड क्या है। हम लोग बहुत, बाप रे बाप, अशोक महतो को, अशोक महतो जी का नाम राजू सिंह राजू सिंह को मरवाने वाले में आ गया। हाँ,
अशोक चौधरीयों का नाम आया था, आपके मंत्री हैं बिहार सरकार।
कि हम नहीं, आप ऐसा मत बोलिए, आप पोस्ट आप पुष्टि कीजिए, आप पुष्टि कीजिए किनका नाम आया था।
हम्म
हाँ, इस बात को पुष्टि करने की बात है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जिनका आप नाम ले रहे हैं वो दूर दूर तक अनंत सिंह के सामने नहीं टिकेंगे, एकदम नहीं टिकेंगे, कहीं से भी नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अनंत सिंह के सामने नहीं टिकेंगे। पच्चीस में कितना जीतिएगा?
देखिए, इस पर हम लोग अनकंडीशनल है, लेकिन हम लोग कोई कंडीशन नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर मैं आपको बोलना चाहूँगा कि जो भी सीटें मिलेगी, हम लोग एन डी ए के घटक हैं और एन डी ए के जो शीर्ष नेता तय करेंगे जितनी भी सीटें मिलेगी हम लोग को,
सरकार बनाइएगा पच्चीस में? तो तेजस्वी कह रहे हैं सरकार बनाएंगे,
तेजस्वी जी विपक्ष में बैठने लायक नहीं रहेंगे, लिख लीजिए आप।
मुख्यमंत्री बनेंगे आप कह रहे हैं।
अरे विपक्ष में बैठने लायक नहीं रहेंगे, लिख लीजिए, मैं आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट इंश्योर कर रहा हूं, नहीं रहेंगे।
हम्म
और हम लोग सरकार बहुत मजबूती के साथ बनाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं।
किसके नेतृत्व में?
एन डी ए के नेतृत्व में हम लोग सरकार बनाएंगे।
नीतीश को नेता नहीं मानिएगा?
देखिए, वो तो हम क्या बोल रहे हैं, नेता अभी मुख्यमंत्री जी है ही, वो हम लोग मान ही रहे हैं, लेकिन वो तो एन डी ए के जो शीर्ष नेता वो तय करेंगे ना।
हम्म
हम लोग तो छोटा सा एक मनोकार्यकर्ता हैं, हम लोग से इस बात का जवाब मांगेगा तो हम लोग सक्षम नहीं है देने में।
चलिए, तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे हम पार्टी के प्रवक्ता हैं राकेश रंजन जी। इन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया, साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि इमामगंज में जो भी लड़ेंगे मजबूती से लड़ेंगे। एन डी ए एन डी ए में सब कुछ ठीक है, लेकिन आर जे डी और महागठबंधन की स्थिति ये है कि जो है लोग चुनाव लड़ने के लिए वहाँ पे एक दूसरे से ही लड़ जाते हैं। यहाँ हम लोग से क्या लड़ाई करेंगे, वहाँ लोगों को टिकट नहीं मिलता है तो पार्टी छोड़ करके चले जाते हैं। श्याम रजक को देख लिया, वहीं अशोक महतो को लेकर के भी साफ तौर पे कह दिए हैं कि अनंत सिंह के सामने दूर दूर तक वो टिकने वाले नहीं हैं और पच्चीस में तो फिर कहीं नज़र नहीं आएंगे। आज तक चुनाव जीते हैं क्या जो वो चुनाव जीतेंगे? कमलेश कुमार, Live Bihar.